अंग्रेजों ने इस देश में बहुत सारे कानून बनाये थे डिवाइड और रूल करने के लिए, लूटने और बांटने के लिए, लेकिन कांग्रेश ने भी बहुत से कानून बनाये इस देश को डिवाइड और रूल करने के लिए और लूटने और बांटने के लिए 1991 में पहला कानून बनाया Places of Worship Act और हिंदू जैन बौध सिख के लिए कोट का दर्वाजा बंद कर दिया 1992 में दूसरा कानून बनाया इस देश को हिंदू और मुस्लिम में बांट दिया आलब संख्यक बाउसंख्यक में बांट दिया हिंदू ला हिंदू जैन बहुत सिख पे लागू होता है लेकिन हिंदू को मिजर्टी बना दिया सिख जैन बहुत को मैनाटी बना दिया यह इसकी डिवाइड और रूल की पॉलिटिक्स थी और तीसरा जो सबसे घटिया कानून बनाया कांग्रेस में 1995 में जिसको कहते हैव चैलेंज किया और सब्सक्राइए भी Supreme Court में वोगी क्योंकि इने High Court से Transfer Petition फाइल कर दिया है कि इन मैटर अव High Court में नहीं बलकि Supreme Court में चलना चाहिए वाफ वाफ बोड के सारे के सारे Member Muslim होते हैं उसमें एक MLA है ओभी Muslim, एक MP है ओभी Muslim उसमें Advocate ओभी Muslim एक उसमें Town Planner ओभी Muslim, एक उसमें I.S. Officer ओभी Muslim, एक उसमें जो स्कॉलर ओभी Muslim, एक मुतवली ओभी Muslim और उसके पास इतनी Power दिया हुआ है कि किसी भी जमीन पे जाके कहदे ये जमीन वफ की है तो आप उसके Order के खिलाफ उसके Notice के खिलाफ Nearby Court में भी नहीं आ सकते आपको जाना पड़ेगा वक्फ Tribunal में कहने का मतलब अगर मेरट में या मुझफण नगर में किसी की जमीन पे वक्बोर कहदे ये वक्फ की जमीन है तो वो मेरट की कोट या मुझफण नगर की कोट में नहीं जा सकता उसको जाना पड़ेगा लखनो जो मेरा ठुमुझ अफ़न नगर से 700 किलोमेटर दूर है और वहां जाके अपनी सफाई देनी पड़ीगा और सफाई किसके सामने देना है उसी ट्रेबुनल के सामने उसी बोड के सामने जिसने कहा ये जमीन वफ की है तो वफ बोड चोर हो गया वही वफ बोड दरोगा बन गया वही वफ बोड जज बन गया वही वकिल बन चुका है ऐसा कानून हिंदूों के लिए नहीं है ऐसा कानून जैन के लिए नहीं है ऐसा कानून बौध के लिए नहीं है ऐसा कानून यहुदियों के लिए नहीं है किसी के लिए नहीं के वल और एक कम्यूनीटी के लिए काणून बनाया कांग्रेशиной 1995 में ओध है मुस्लिम्स केते में और इस कानून में इतनी शक्तियां दे दिया है कि वह बोर्ड को नोटिस इशू करने के पहले कोई जाज पड़ताल भी नहीं करना उसको जहां मन चाहे वहाँ नोटिस इशू कर दे इसके चक्कर में यह वकबोर्ड वसूली कर रहा है लोगों को धमकाता है कि हम इसको वक्त की प्रॉपर्टी डिकलेर कर देंगे लोगों जिम बन जाओ तो इस तरीके से 36 गड के एरिया में महारास्टा के एरिया में और भी जहां पर पिछड़े लोग रहते हैं गरीब रहते हैं जिनको नियम कानून ज्यादा नहीं पता वहां पर यह कारण भी बन गया है इसलिए मैं कह रहा हूं यह कानून खतम होना चाहिए घटिया कानून बनाना सबसे बड़ा राष्ट दो है और घटिया कानूनों के खिलाप चुप रहना भी सबसे बड़ा राष्ट दो है मैं इस देश के सांसुदों से निवेदन करता हूं विधायकों से निवेदन करता हूं इस घटिया कानून के खिलाप बोलिए 1991 के प्ले दोसी कांगरे से इस कानून को बना के उतने है दोसी वो लोग है जो इस कानून पे मौन है जो लोग इस कानून के खिलाफ चुप है मैं उनको देश भक्त नहीं मानता घटिया कानून बनाना देश द्रो है तो घटिया कानूनों पे चुप रहना भी देश द्रो है घटिया का जैसा कानून सब के लिए होता दो बास समझ में आती जी लेकिन केवल मुस्लिम्स के लिए ऐसा कानून बाकि किसी को ऐसा कानून नहीं क्या हिंदू इस देश में दूसरे दरजे के नागरिक है क्या जैन इस देश में सेकंड क्लास सिर्जेन है क्या इस देश के जो पार्सी है यहूदियों और second class region है, यह सब बराबर है, तो कानून सब के लिए एक होना चाहिए, कानून सब के लिए common होना चाहिए, इस तरीके से Muslims के लिए एक कानून अलग से, यह देश की एकता खंड़ता के खिलाफ है, Constitution के basic structure के खिलाफ है, इसलिए इस कानून को मैंने challenge किया है, मैं स सबसे निवेदन करता हूँ, इस कानून के खिलाफ बोलिये, social media में बोलिये, publicly बोलिये, सडक पे उतरिये, सांसुदों का घहराओ करिये, अपने विधायकों का घहराओ करिये, क्योंकि यह समाधान सडक संसद Supreme Court से होगा, आप अगर सांसद नहीं है, Supreme Court नहीं आ सकते हैं, त तो कम सडक पे उतरिये, इस कानून, इन तीनों कानूनों के खिलाफ बोलिये, 1991 का Places of Worship Act, 1992 का Minority Commission Act और 1995 का WorkPet, इन तीनों कानूनों को खतम करने के खिलाफ आवाज उठाईए, जय हिंद, जय भारत